नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मनीष और आप देख रहे हैं Educo Classes को। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे DOCUMENT VERIFICATION को लेकर। उसके पहले मैं आपको उन सारे तमाम अभ्यर्थियों को कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहता हूं। मेनी मेनी कॉन्ग्रेचुलेशन दोस्तों, जिन्होंने बीपीएससी टीआरई थर्ड में वन टू फाइव और सिक्स टू एट में सफलता प्राप्त की। आप सभी को बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेट। ओके दोस्तों, बहुत सारे दोस्तों के दिमाग में ये क्वेरी चल रहा है, ये कंफ्यूजन है कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, क्या डॉक्यूमेंट्स में कुछ एरर रहेगा तो उससे क्या प्रॉब्लम आएगी, क्या डॉक्यूमेंट्स में नाम में गलत है तो क्या उससे प्रॉब्लम आएगी, क्या अगर हमने एडमिट कार्ड गुम कर दिया है तो क्या उसके वजह से documents verification काउंसलिंग वगैरह रोक दी जाएगी। इन सारे तमाम क्वेश्चंस को आज हम लोग डिस्कस करेंगे और आपकी कंफ्यूजन को दूर करेंगे। दोस्तों कहीं जाना नहीं है, देखते रहना है Educo Classes को अंत तक देखेंगे, इन सारे चीजों को हम लोग डिस्कस करेंगे। दोस्तों सबसे बड़ी बात, सबसे पहले कि अगर आप जेन्युइन कैंडिडेट हैं, आप अगर एक जेन्युइन कैंडिडेट है और आपने अपनी मेहनत के बल पर, और अगर आप मेहनत के बल पर आपने जॉब लिया है तो आपको कोई भी, कोई माई का लाल नहीं है, कोई ऐसा इंसान नहीं है जो आपके नौकरी से वंचित कर सकता है, आपको नौकरी देने से रोक सकता है। तो दोस्तों बात यहाँ पर ये निकल के आती है कि आपको डॉक्यूमेंट्स में क्या-क्या चाहिए, आपके डॉक्यूमेंट्स सही होनी चाहिए, वो डॉक्यूमेंट क्या-क्या है। जैसे अगर हम बात करेंगे, ये DOCUMENT VERIFICATION जो है दोस्तों, उन सारे six to eight, one to five, nine, ten, eleven, twelve सभी में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। सबसे पहले अगर आप एग्जाम जब आप फॉर्म भरे होंगे तो फॉर्म भरते समय आपको क्या होगा कि जो डॉक्यूमेंट्स आपने अपलोड किए हैं, जो डॉक्यूमेंट आपने अपलोड किया है, आने वाले डेट में जब भी डीबी का, डीबी का डेट अनाउंस की जाएगी, आ, जो आई थिंक, आ, पच्चीस से लेकर तीस के बीच में, पच्चीस नवंबर से तीस नवंबर के बीच में जो आपका रिजल्ट आने वाला है नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ, उसके बाद DOCUMENT VERIFICATION काउंसलिंग के लिए आपको एक डेट अनाउंस की जाएगी। उस डेट में फिर से बीपीएससी अपने पोर्टल को ओपन करेगी और उन सारे पोर्टल को ओपन करते ही जो आपने अपलोड किया है डॉक्यूमेंट्स, उस डॉक्यूमेंट्स को उस पर बीपीएससी का मोहर लगा दी जाएगी, लगा हुआ रहेगा, उसको डाउनलोड करनी है। ठीक है, डाउनलोड करने के बाद आप अपने पास रख लेंगे। यहाँ तक तो समझ में आ रहा है। उसके बाद आप ज़्यादा से ज़्यादा छः सात जगह आपको देनी होती है, तो इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा आप दस दस कॉपी सबका करवा लेंगे, क्योंकि आपकी काउंसलिंग जो आपको डिस्ट्रिक्ट अलॉट की जाएगी उसी डिस्ट्रिक्ट में आपको भेजा जाएगा और वहाँ पर बहुत ज़्यादा चार्जेस होते हैं। ठीक है, बहुत सारे पुराने जो अभ्यर्थी हैं वो कह रहे थे कि अगर आप जहाँ काउंसलिंग करवाने जा रहे हैं तो वहाँ पर बहुत सारे चीज़ें रिसोर्सेज की लैकनेस होती है तो आपसे चार्ज ज़्यादा कर लिया जाएगा। इसलिए आप एक अच्छे से फाइल को बनाएंगे, अलग अलग फाइल जीरोक्स करके, और दस हर कॉपी का दस दस कॉपी आप करवा लेंगे। यहाँ तक तो क्लियर हुआ। उसके बाद चलते हैं, देखते हैं कि आपको और क्या क्या जरूरत पड़ेगी। ठीक है, जैसे कि अगर हम बात करें आ, चलिए तो हम सबसे पहले हम बात करते हैं एकेडमिक की। एकेडमिक एकेडमिक जो डॉक्यूमेंट होगा, एकेडमिक डॉक्यूमेंट दोस्तों, एकेडमिक जो डॉक्यूमेंट में आपके एलिजिबिलिटी के अकॉर्डिंग आपने one to five one to five की अगर भरा है आपने वैकेंसी, तो उसके अकॉर्डिंग टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट होनी चाहिए। साथ साथ आपको जैसे कि आप सिक्स टू एट की अगर हम बात करते हैं तो एकेडमिक में आपका फर्स्ट टेंथ क्लास की, टेंथ सेकेंड, फिर सेकेंड में आपको ट्वेल्थ क्लास, ट्वेल्थ क्लास, उसके बाद थर्ड ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन। अब इन सारे चीजों की आपको क्या चाहिए, तो इन सारे चीजों की मार्कशीट, मार्क्स शीट चाहिए। दूसरा सेकंड सर्टिफिकेट, सर्टिफिकेट चाहिए आपको। ठीक है, अगर आपने ओरिजिनल सर्टिफिकेट नहीं निकाला है कोई बात नहीं, डरने की जरूरत नहीं, प्रोविजनल आपके पास है वो जमा कर सकते हैं, आपको टाइम भी दिया जा सकता है निकलवाने के लिए, आपको डरने की जरूरत, आपको जॉब देने से वंचित नहीं किया जाएगा, ये हंड्रेड परसेंट मैं आपको गारंटी के साथ कह रहा हूँ। सर्टिफिकेट चाहिए ओरिजिनल, इन सारी चीजें, ट्वेल्थ का भी, ट्वेल्थ का भी, ग्रेजुएशन का भी, ठीक है, according to your qualification. Second, second अगर हम बात करें तो आपको जो आपका training means educational certificate, educational certificate में आपको एजुकेशनल सर्टिफिकेट, सर्टिफिकेट में क्या क्या चाहिए। अगर आप डीएलएड वन टू फाइव वाले को डीएलएड, डीएलएड सर्टिफिकेट चाहिए प्रोविजनल, और जो ओरिजिनल मार्कशीट है उसकी चाहिए। ठीक है, अगर ओरिजिनल आपने नहीं निकलवाया है तो कोई बात नहीं, आप प्रोविजनल सबमिट कर सकते हैं। दूसरा सिक्स टू एट के लिए, सिक्स टू एट आपको क्या चाहिए, BEd, BEd certificate, okay, marksheet plus, marksheet plus आपका ओरिजिनल सर्टिफिकेट चाहिए। ठीक है, दोनों में मार्कशीट और सर्टिफिकेट। यहां तक समझ में आ रहा है? चलिए इसमें भी वही सेम चीजें, ठीक है। उसके बाद थर्ड stet, stet, stet अगर आपने जो एग्जाम दिया है stet का वो चाहिए। stet का जो इससे पहले एग्जाम्स आपने दिए हैं ओरिजिनल, वो आप डाउनलोड कर लेंगे, वो आपको चाहिए, ठीक है, ठीक है। उसके बाद आप थर्ड में आपको आधार कार्ड, आधार कार्ड की जरूरत होगी। अब यहाँ पर बहुत सारे बच्चों की प्रॉब्लम है कि क्या आधार कार्ड का नाम और डॉक्यूमेंट्स का नाम सेम होना चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल सेम होना चाहिए, लेकिन डरने की जरूरत नहीं है। अगर आपको कोई मिस्टेक है तो आपको डरने की जरूरत नहीं है, तो आपको करने, आपको सुधारने का मौका दिया जाएगा। एफिडेविट करवाकर, एफिडेविट करवाकर आपको सबमिट करने की बात कही जाएगी और एक टाइम ड्यूरेशन दी जाएगी, इस टाइम ड्यूरेशन में आप जमा करेंगे, ठीक है, ओके, कोई डरने की जरूरत नहीं है, ठीक है। आधार कार्ड, ठीक है, आधार कार्ड में अगर आपका नंबर नहीं है, पेरेंट्स का है, आपने चेंज करवाया है, कोई बात नहीं, आपने चेंज करवा लिया है, कोई इश्यू नहीं है, कोई नो प्रॉब्लम, ओके। चलिए दूसरा, मोबाइल नंबर आपके पास होनी चाहिए अपना, जो आपने डाला है मोबाइल नंबर, जिस पर एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी जाएगा। थर्ड, फिफ्थ नंबर में आपका ईमेल, ईमेल आईडी अपडेट रहनी चाहिए, ईमेल आईडी, ठीक है, ये सब तो आप अपडेट रखेंगे ही। सिक्स में आप क्या करेंगे, ईमेल आईडी हो गया, मोबाइल नंबर हो गया, आप एडमिट कार्ड, एडमिट कार्ड जो आपने दिया है, एडमिट कार्ड एग्जाम दिया उसका ओरिजिनल कॉपी और जीरोक्स भी करवा लेंगे, वो आप रखेंगे। सेवेंथ नंबर में फोटोग्राफ, फोटोज जो आपने अपलोड किया फोटोज वो होनी चाहिए, फोटोज जो आपने अपलोड किया वो आपके पास होनी चाहिए, ठीक है। बहुत जगह आपको पेस्टिंग करने की फोटोज की ऑप्शन होती है, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा 10-20 फोटो आप रख लेंगे अपने पास। सबको डॉक्यूमेंट्स को 10-10 कॉपी आप करवा लेंगे, अलग-अलग फाइल में रख लेंगे ताकि वहाँ निकाल कर देने में इजी होता। और ज़्यादा पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, बहुत सारे चीज़ें लंद फंद से आप बचिए, ओके। आप आराम से अपनी इंजॉय कीजिए डे को। और नेक्स्ट नाइन टेंथ वाले student, hopefully I hope don't lose your hope, okay. आप होप रखो, आपकी रिजल्ट आएगी और आप भी मिठाइयाँ बांटेंगे, मैं उम्मीद करता हूँ। तो दोस्तों ये सारे डॉक्यूमेंट्स है, आपकी ज़रूरत पड़ेगी। किसी प्रकार का और क्वेरी है आपको तो आप मुझे पूछें, मैं उसको सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। जय हिंद दोस्तों, देखते रहे Educo Classes को, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।